Hello friends, upsc exam by ravi YouTube channel में आपका स्वागत है। सो, आज हम ब्लैक पर्ल सीरीज का यहाँ पे सेकंड लेक्चर यहाँ पे स्टार्ट करने जा रहे हैं। सो, यहाँ पे जो हमने लेक्चर नंबर वन देखा था उसमें हमने state profile of Punjab के बारे में डिटेल में देखा था। सो, उसी के रिलेटेड हम यहाँ पे MCQs करेंगे यहाँ पे डिटेल में। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। सो, यहाँ पे जो कॉमन सॉरी जो कॉटन बेल्ट यहाँ पे पंजाब की है वो यहाँ पे किस रीजन में यहाँ पे लोकेटेड है। सो फर्स्ट ऑप्शन है यहाँ पे दुआब, मालवा, माझा या बैट। सो, यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं कि पंजाब को यहाँ पे थ्री रीजन में यहाँ पे डिवाइड किया जाता है। सो माझा रीजन, दुआबा और मालवा। तो यहाँ पे जो कॉटन आपको बेल्ट देखने को मिलेगी, यहाँ पे ये जो रेड वाला पोर्शन है ये सारा क्या है, यहाँ पे जो कॉटन यहाँ पे उगाई जाती है। क्लियर है, जो ज्यादातर यहाँ पे ये एरिया। तो ये वाला जो एरिया है वो कहाँ पे आता है, ये मालवा में आता है। सो यहाँ से ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा, बी, ये राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे where is the Sikh heritage complex developed, कहाँ पे ये जो सिख हेरिटेज कॉम्प्लेक्स है ये डेवलप हुआ था। सो यहाँ पे ऑप्शन नंबर आ जाएगा इसका डी, अनंतपुर साहिब में। So next, how many division of Punjab state, Punjab state की यहाँ पे कितनी डिवीजन यहाँ पे की गई है। तो आप यहाँ पे मैप में देख सकते हैं कि पंजाब की यहाँ पे टोटल फाइव यहाँ पे डिवीजन की गई है। सो यहाँ पे देख सकते हैं कि जलंधर, फिरोजपुर, फरीदकोट, रूपनगर एंड पटियाला। तो यहाँ पे ये जो कलर्ड एरिया है यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कौन कौन से यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट्स हैं। सो यहाँ पे टोटल कितने में यहाँ पे डिवाइड किया गया है, इनकी डिवीजन है जो फाइव में। सो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर आ जाएगा। सो नेक्स्ट है यहाँ पे old name of Punjab, Punjab का जो पुराना नाम है वो क्या था। सो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए देखने को मिलेगा यहाँ पे सप्त सिंधु। तो यहाँ पे ये पंजाब का पुराना नाम था। सो नेक्स्ट यहाँ पे पंजाबी यूनिवर्सिटी जो इस्टेब्लिश की गई थी पटियाला में वो किस ईयर में की गई थी। तो ये आपको देखने को मिलेगी नाइनटीन सिक्सटी में इसे इस्टेब्लिश किया गया था। क्लियर है। सो पटियाला में ये देखने को मिलेगी। उसके बाद यहाँ पे जो एसजीपीसी है इसे पंजाब में कब इस्टेब्लिश किया गया था। सो, इसे यहाँ पे पंजाब में नाइनटीन ट्वेंटी फाइव में इस्टेब्लिश किया गया था। सो, इसके रिलेटेड सभी क्वेश्चंस मैंने डिटेल में यहाँ पे समझाए थे फर्स्ट लेक्चर में जो एसजीपीसी के रिलेटेड यहाँ पे, ठीक है, तो आप वहां पे जाके देख सकते हैं। सो, चलिए नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो नेक्स्ट यहाँ पे first lady CM of Punjab इनमें से कौन है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं राजिंदर कौर पट्ठल। तो यहाँ पे आपको ये फर्स्ट जो लेडी सीएम है पंजाब के ये देखने को मिलेंगे ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद next, who was the first Indian women to win a gold medal at Asian Games. Asian Games में पहली कौन सी महिला है जिनके द्वारा गोल्ड मेडल को जीता गया था। सो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इनके द्वारा यहाँ पे कमलजीत संधू कुनर के द्वारा यहाँ पे जीता गया था। सो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर आ जाएगा।
नेक्स्ट यहाँ पे what was the theme of Punjab tableau in the Republic Day parade 2021 at New Delhi. अभी जो इस साल यहाँ पे रिपब्लिक डे परेड हुई थी इसमें जो पंजाब के द्वारा यहाँ पे जो पार्टिसिपेट किया गया था इसका थीम क्या था? तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। सो, जो इस बार की थीम थी वो आपको देखने को मिलेगी martyrdom of Guru Tegh Bahadur ji. So इस साल यहाँ पे गुरु तेग बहादुर जी का फोर हंड्रेड यहाँ पे जो एनिवर्सरी है, बर्थ एनिवर्सरी, वो सेलिब्रेट की गई है। तो यहाँ पे एक्चुअल में स्टोरी क्या थी कि जो कश्मीरी पंडित के ऊपर यहाँ पे बहुत ज़्यादा अत्याचार किए जा रहे थे यहाँ पे औरंगजेब के द्वारा, तो यहाँ पे गुरु तेग बहादुर जी के द्वारा यहाँ पे इस चीज़ को रोका गया था। तो उन्हें चांदनी चौक जो दिल्ली में है वहाँ पे 1675 में उन्हें शहीद किया गया था। ठीक है, तो इसके बारे में मैं यहाँ पे ऑलरेडी डिटेल में कवर करवा चुका हूँ। जो Medieval History यहाँ पे यूपीएससी के लिए है वहाँ पे जो राइज ऑफ द सिख यहाँ पे आपको एक लेक्चर देखने को मिलेगा, वहाँ पे मैंने इसके बारे में डिटेल में ऑलरेडी एक्सप्लेन किया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे which river separate the Malwa and Doab region. So Malwa और दोआब रीजन को कौन सी यहाँ पे जो रिवर है वो अलग करती है? सो दोआब रीजन आपको ये देखने को मिलेगा, मालवा रीजन आपको नीचे वाला देखने को मिलेगा। सो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये वाली जो रिवर यहाँ पे पास कर रही है, सो ये कौन सी रिवर है यहाँ पे? सतलुज। सतलुज जो रिवर है ये दोआब और मालवा दोनों को यहाँ पे अलग कर रही है। सो ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या आ जाएगा? Option number A is the right answer. तो यहाँ पे जो मालवा आपको देखने को मिलेगा रिवर के साउथ में देखने को मिलेगा, ठीक है, यहाँ पे रिवर पास कर रही है सो ये साउथ में देखने को मिलेगा, और यहाँ पे जो दुआब रीजन है ये ऊपर नॉर्थ की तरफ आपको देखने को मिलेगा। क्लियर है? सो आई होप आपको डायरेक्शन क्लियर होगी, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट। ठीक है, तो हम इस प्रकार से यहाँ पे ये डायरेक्शंस को लेते हैं। सो चलिए नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। So which country has the largest number of Punjabi speaking people. तो इन सभी में से सबसे ज्यादा पंजाबी जो लैंग्वेज बोली जाती है वो किस कंट्री में बोली जाती है? Canada, India, Australia, Pakistan. So बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो जनरली इसका आंसर देते हैं यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी इंडिया, जो कि बिल्कुल गलत है। सो, यहाँ पे जो इसका राइट आंसर है वो है पाकिस्तान। पाकिस्तान में सबसे ज्यादा यहाँ पे लोगों के द्वारा पंजाबी लैंग्वेज को बोला जाता है। जो पंजाबी लैंग्वेज पाकिस्तान में जो बोली जाती है, पाकिस्तान में जो बोली जाती है वो बोली जाती है 48.2%। सो यहाँ पे आपको 10.6 करोड़ यहाँ पे जो लोग हैं वो पंजाबी को बोलते हैं, या आप कह सकते हैं 10 करोड़ 64 लाख 70,000 यहाँ पे जो लोग हैं इनके द्वारा पंजाबी लैंग्वेज को बोला जाता है। दूसरे नंबर पे आता है भारत, यहाँ पे इंडिया। सो इंडिया में यहाँ पे 2.8% लोगों के द्वारा यहाँ पे जो पंजाबी लैंग्वेज है वो बोली जाती है। तो यहाँ पे ये 3.8 करोड़ आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, या आप बोल सकते हैं 3 करोड़ 86 लाख 40,000 आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तीसरे नंबर पे आपको कनाडा देखने को मिलेगा।
सो कनाडा वहाँ की जो पॉपुलेशन है उसका 1.4% यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा जो कि पंजाबी लैंग्वेज बोलते हैं, और यहाँ पे ये 5,32,000 आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। क्लियर है? तो ये यहाँ पे डाटा, सो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हमारा राइट आंसर आ जाएगा। सो नेक्स्ट यहाँ पे which Sikh general conquered Delhi and unfurled a Nishan Sahib at Red Fort. तो कौन से सिख जनरल के द्वारा दिल्ली को जीता गया था और यहाँ पे जो निशान साहिब हैं उन्हें लाल किले के ऊपर यहाँ पे फहराया गया था। सो, इसका राइट आंसर आ जाएगा option number A by Baghel Singh. तो इनके द्वारा यहाँ पे सो मार्च 1783 को यहाँ पे दिल्ली को कॉन्कर किया गया था और यहाँ पे जो लीडर थे इनके वो कौन थे यहाँ पे भाई बाघेल सिंह। तो यहाँ पे जो मुगल इंपीरियर थे शाह आलम, तो यहाँ पे उनके द्वारा एक ट्रीटी ऑफर की गई थी और इसे एग्री भी कर लिया गया था। सो इसमें बोला गया था कि यहाँ पे गुरुद्वारा जो है उनकी कंस्ट्रक्शन यहाँ पे की जाएगी, जैसे कि शीशगंज साहिब हो गया, बंगला साहिब हो गया, तो इस प्रकार से इनकी कंस्ट्रक्शन की जाएगी। ठीक है, तो एक ट्रीटी भी यहाँ पे साइन की गई थी। सो, चलिए नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। Which of the following Punjabi folk dances is not a dance form for females. So यहाँ पे जागो, जुगनी, गिद्दा, किकली। तो यहाँ पे बोल रहे हैं कि जो फीमेल्स के द्वारा यहाँ पे डांस को परफॉर्म नहीं किया जाता वो कौन है यहाँ पे जुगनी। ये जो जुगनी है यहाँ पे ये मेल्स के द्वारा परफॉर्म इसे किया जाता है। सो ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर आ जाएगा। So next which of the following Punjabi folk dance is not a dance form for males. अब मेल्स के लिए इनमें से कौन सी यहाँ पे डांस फॉर्म नहीं है। सो यहाँ पे झूमर, भंगड़ा, मलवई गिद्दा, सम्मी। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर डी देखने को मिलेगा सम्मी। तो जो यहाँ पे सम्मी है तो ये मेल्स के द्वारा यहाँ पे परफॉर्म नहीं किया जाता। सो नेक्स्ट यहाँ पे which of the following crop is shown in the official seal of Punjab government. जो पंजाब गवर्नमेंट के ऑफिशियल सील है उसके ऊपर कौन सी फसल यहाँ पे दर्शाई जाती है। सो पैडी, पैडी क्या होती है यहाँ पे जो चावल की होती है यहाँ पे, उसके बाद शुगर केन, मेज, वीट, ठीक है, यहाँ पे कनक। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो पंजाब सरकार का यहाँ पे ऑफिशियल सील है इसके ऊपर यहाँ पे आपको ऊपर कनक देखने को मिलेगी। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे जो एग्रीकल्चर है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है यहाँ पे पंजाब में, सो इसलिए यहाँ पे कनक को दर्शाया जाता है। उसके बाद यहाँ पे which river divides the Malwa and Doaba region of Punjab. Malwa और दोआबा रीजन को कौन सी रिवर, ठीक है, ये पहले भी आ चुका था यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सतलुज, ठीक है, तो ये दोनों मैंने यहाँ पे दिखाया था, this one this one. So next यहाँ पे which fruit is produced in highest quantity in Punjab.
सो, आपके सामने ऑप्शन है जो मैंगो, गुआवा, गुआवा अमरूद को बोला जाता है, बेर और कीनू। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर आ जाएगा D is the right answer, kinnow. जो कीनू है यहाँ पे बहुत ज्यादा मात्रा में पंजाब में उगाया जाता है ये। सो मेनली आपको ये फजिल्का, फिरोजपुर और मुक्तसर जो डिस्ट्रिक्ट है तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। सो यहाँ पे जो दूसरे नंबर पे आपको देखने को मिलेंगे गुआवा और मैंगो, यहाँ पे ये सेकंड और थर्ड प्लेस देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो गुआवा यहाँ पे ये दूसरे नंबर पे और जो मैंगो है ये तीसरे नंबर पे। सो कीनू यहाँ पे फर्स्ट प्लेस पे सबसे ज्यादा यहाँ पे पंजाब में उगाया जाता है। क्लियर है? तो इतना कुछ आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। सो नेक्स्ट यहाँ पे which of the following Indian freedom fighter killed a British officer in Britain. So किस इंडियन फ्रीडम फाइटर के द्वारा जो ब्रिटिश ऑफिसर हैं उसे ब्रिटेन में मारा गया था? सो, यहाँ पे जो उधम सिंह है, ऑप्शन नंबर सी उधम सिंह, इनके द्वारा यहाँ पे मारा गया था। सो, इनका जो जन्म हुआ था वो सिक्स दिसंबर 1899 और यहाँ पे 31 जुलाई 1940 में इनकी मृत्यु हुई थी। और यहाँ पे ये गदर पार्टी से बिलोंग करते थे। अब जैसे कि आप सभी को पता है कि जो जलियांवाला बाग कांड हुआ था उसके पीछे कौन थे यहाँ पे? माइकल ओ डायर। सो उन्हें यहाँ पे मारा गया था लंदन में, किनके द्वारा? उधम सिंह के द्वारा मारा गया था। सो नेक्स्ट यहाँ पे how many districts are there in Punjab. Punjab में टोटल कितनी डिस्ट्रिक्ट्स हैं? सो, आप में से बहुत सारे लोग कहेंगे यहाँ पे 22 डिस्ट्रिक्ट है, लेकिन यहाँ पे ये क्या गलत है। सो, आज के समय में आपको 23 डिस्ट्रिक्ट्स यहाँ पे टोटल देखने को मिलेगी। अभी जो लेटेस्ट यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट जो बनी है वो कौन सी यहाँ पे ट्वेंटी थर्ड आपको मलेरकोटला देखने को मिलेगी, जिसे यहाँ पे जो संगरूर डिस्ट्रिक्ट है 2021 में इसमें से यहाँ पे काटा गया है, ठीक है। संगरूर डिस्ट्रिक्ट में से आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा मलेरकोटला। सो आज के समय में आपको 23 डिस्ट्रिक्ट्स यहाँ पे देखने को मिलेंगी। सो नेक्स्ट यहाँ पे which is the state tree of Punjab. जो पंजाब का यहाँ पे स्टेट ट्री आपको कौन सा देखने को मिलेगा? यहाँ पे शीशम, यहाँ पे आपको इसका स्टेट ट्री देखने को मिलेगा। सो, शीशम को यहाँ पे टहली भी बोला जाता है। क्लियर है? सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो स्टेट बर्ड यहाँ पे पंजाब का कौन सा है यहाँ पे? सो आपको बाज देखने को मिलेगा स्टेट बर्ड। सो यहाँ पे ऑप्शन नंबर आ जाएगा यहाँ पे ये सी, नदरन कोशाक, ठीक है। सो उसके बाद यहाँ पे स्टेट एनिमल आपको ब्लैक बग देखने को मिलेगा, जैसे कि आपको यहाँ पे डायग्राम में दिखाया गया है। सो वारिस शाह यहाँ पे फेमस पंजाबी पोएट थे, इनके द्वारा यहाँ पे बहुत ही शानदार यहाँ पे रोमांटिक स्टोरी यहाँ पे जो दर्शाई गई थी, लिखी गई थी। सो वो कौन सी थी यहाँ पे? हीर रांझा, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो आई होप आपको इसके बारे में पता होगा। सो चलिए नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। इनमें से फॉलोइंग जो सिटी है यहाँ पे पंजाब की, सो इनका यहाँ पे इंटरनेशनल जो क्रिकेट स्टेडियम यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे ये आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा? इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम ये आपको मोहाली में देखने को मिलेगा, एस ए एस नगर में देखने को मिलेगा। सो यहाँ पे बहुत ज़्यादा फेमस है। यहाँ पे इसका जो रियल नेम है वो क्या है? I S Bindra stadium. So I S Bindra स्टेडियम इसका रियल नेम है। सो, इसे यहाँ पे पंजाब क्रिकेट एसोसिएशन के द्वारा रन किया जाता है। उसके बाद which town of Punjab is known as Guru ki Kashi. Guru ki Kashi यहाँ पे की, सो यहाँ पे किसके द्वारा यहाँ पे जाना जाता है? सो ये आपको देखने को मिलेगा तलवंडी साबो। सो यहाँ पे क्यों इसे जाना जाता है? सो यहाँ पे ये बठिंडा डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पे देखने को मिलेगा। सो गुरु की काशी का जो टाइटल है वो इसलिए दिया गया था क्योंकि गुरु गोबिंद सिंह जी के द्वारा जो आदि ग्रंथ साहिब है सो इन्हें यहाँ पे कंप्लीट किया गया था, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे इन्हें गुरु की काशी के नाम से जाना जाता है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे the relics of the Harappan civilization period were found from which place of Punjab. यहाँ पे जो रेलिक्स मतलब जो हड़प्पन सिविलाइजेशन है इसके जो अवशेष हैं वो यहाँ पे जो पंजाब के किस प्लेस से यहाँ पे पाए गए हैं? तो ऑप्शन नंबर डी आपको देखने को मिलेगा संगोल में यहाँ पे पाए गए हैं, या इसे यहाँ पे उच्चा पिंड के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर है? तो यहाँ पे बहुत सारे कॉइन्स, पिलर्स, स्टोन स्लेब्स ये सब कुछ यहाँ पे पाए गए हैं, और जो बुद्धिस्ट स्तूपा, ठीक है, तो ये भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं, what is the name of the memorial built by Punjab government at Kartarpur. So Punjab government के द्वारा जो करतारपुर में यहाँ पे एक मेमोरियल बनाया गया है उसका क्या नाम है? तो आपको देखने को मिलेगा जंग ए आज़ादी मेमोरियल, जंग ए आज़ादी मेमोरियल, ठीक है। तो इस प्रकार का आपको ये देखने को मिलेगा। सो, इसे क्यों बनाया गया है? क्योंकि यहाँ पे जो पंजाबी कम्युनिटी है उनके द्वारा जो इंडियाज इंडिपेंडेंस थी उसमें जो अपना योगदान, इनके द्वारा जो संघर्ष यहाँ पे जो किया गया था उस चीज को दर्शाता है यहाँ पे। क्लियर है? सो इसका कारण भी आपको पता होना चाहिए। सो नेक्स्ट यहाँ पे who was the first one to establish Sikh rule. So Sikh rule यहाँ पे किसके द्वारा इस्टेब्लिश किया गया था? सो, बंदा सिंह बहादुर यहाँ पे फर्स्ट सिख रूलर थे। तो उनके द्वारा यहाँ पे 1710 में जो बैटल थी मुगल्स के अगेंस्ट चप्पड़ चिड़ी, ठीक है, उसे यहाँ पे जीता गया था। सो इसी याद में एक उनके मेमोरियल यहाँ पे जो है फतेह बुर्ज या विक्ट्री टावर जो छप्पड़ चिड़ी में मोहाली में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर आ जाएगा। सो नेक्स्ट है यहाँ पे when did the first Anglo Sikh war started. जो पहली एंग्लो सिख वॉर जो शुरू हुई थी वो कब शुरू हुई थी? सो यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर ए देखने को मिलेगा यहाँ पे दिसंबर 1845 में। तो यहाँ पे आप ग्राफ देख सकते हैं, यहाँ पे जो बैटल्स यहाँ पे फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर यहाँ पे लड़ी गई थी 1845 से लेके 46 के बीच में। So name of the battles यहाँ पे मुड़की यहाँ पे बैटल लड़ी गई थी, यहाँ पे कब लड़ी गई थी, कहाँ पे लड़ी गई थी, सिख फोर्सेस के यहाँ पे लीडर कौन थे, ब्रिटिश फोर्सेस किसके द्वारा लीड की गई थी, कौन यहाँ पे विजेता रहा था। सो ये पूरा मैप आपको यहाँ पे दिया गया है। सो यहाँ पे मैं इसे ऑलरेडी डिटेल में एक्सप्लेन कर चुका हूँ, जो Medieval History यूपीएससी की आपको लेक्चर नंबर आई थिंक 32 देखने को मिलेगा, महाराजा रंजीत सिंह। इसमें मैंने डिटेल में इसे एक्सप्लेन किया यहाँ पे बैटल जो फर्स्ट हुई थी और सेकंड हुई थी, और इसे यहाँ पे मैं Modern History में भी कवर करूंगा। क्लियर है? सो चलिए नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो playlist आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वीडियो को फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं है। सो नेक्स्ट यहाँ पे which of the following place is famous for arrival of migratory birds. जो माइग्रेटरी बर्ड्स है मतलब दूर दूर से जो आते हैं, यहाँ पे कौन सी प्लेस है जो बहुत ज्यादा फेमस है? सो आपको यहाँ पे हरी के वेटलैंड यहाँ पे देखने को मिलेगी जो कि बहुत ज्यादा फेमस है, और इसे यहाँ पे हरी के पटन के नाम से भी जाना जाता है। और यहाँ पे सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट कि यहाँ पे नॉर्थ इंडिया में जितनी भी वेटलैंड्स हैं उन सभी में से सबसे बड़ी जो वेटलैंड देखने को मिलेगी वो हरी के वेटलैंड आपको देखने को मिलेगी। क्लियर है? सो नॉर्थ इंडिया में लार्जेस्ट वेटलैंड आपको हरी के वेटलैंड देखने को मिलेगी। सो नेक्स्ट यहाँ पे Jalandhar city is famous for which of the following industry. Sports goods manufacturing के लिए यहाँ पे जलंधर सिटी बहुत ज्यादा फेमस है। नेक्स्ट यहाँ पे shape of the today's Punjab is similar to which of the following geometrical figure. यहाँ पे पंजाब की शेप आपको किस प्रकार की देखने को मिलेगी? सो, यहाँ पे रोम्बस, रोम्बस यहाँ पे आपको इस प्रकार की यहाँ पे देखने को मिलेगी, ठीक है। इसकी उसके बाद रेक्टेंगल, सर्कल, ट्रायंगल। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर आ जाएगा डी। सो यहाँ पे आपको ये ट्रायंगल, ट्रायंगुलर शेप में इस प्रकार के यहाँ पे देखने को मिलेगी। सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो नेक्स्ट यहाँ पे which is the largest district of Punjab. Largest district के बारे में पूछा है तो यहाँ पे लुधियाना आ जाएगा हमारा सही आंसर। सो यहाँ पे लुधियाना जो है ये आपको लार्जेस्ट देखने को मिलेगी एरिया वाइज और पॉपुलेशन वाइज, और यहाँ पे इंडस्ट्रीज भी आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलेगी। उसके बाद यहाँ पे insurance scheme of Punjab government for the poor people is named after which person. किस पर्सन के नेम पे यहाँ पे रखा गया है जो यहाँ पे इंश्योरेंस स्कीम यहाँ पे प्रोवाइड की जाती है। सो, यहाँ पे पंजाब गवर्नमेंट के द्वारा जो हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम यहाँ पे पुअर पीपल के द्वारा जो लॉन्च की गई है, सो यहाँ पे ये भगत पूरन सिंह सेहत बीमा योजना के नाम पे यहाँ पे इसे शुरू किया गया है। सो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी देखने को मिलेगा, भगत पूरन सिंह। तो यहाँ पे इनके द्वारा जो कम्युनिटी है उनकी बहुत ज़्यादा सेवा की जाती थी, और यहाँ पे जो पिंगलवाड़ा 1947 में इसकी स्थापना इनके द्वारा की गई थी। उसके बाद यहाँ पे current deputy CM of Punjab आपको इनमें से कौन देखने को मिलेंगे? सो, इसमें से राइट आंसर देखने को मिलेगा नन ऑफ द अबव या नन, ठीक है। इसमें से कोई भी एस इस प्रकार की जो पोस्ट है डिप्टी सीएम की स्टेट में वो नहीं है। सो कॉन्स्टिट्यूशनली यहाँ पे जो डिप्टी सीएम है, यहाँ पे जो चीफ मिनिस्टर होते हैं वो अपनी मदद के लिए यहाँ पे नियुक्त कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे पंजाब में इस प्रकार की कोई पोस्ट नहीं है। तो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं, which of the following dams are build on the Beas river. Beas river के ऊपर आपको कौन से यहाँ पे जो डैम्स है वो देखने को मिलेंगे। सो ब्यास रिवर आप यहाँ पे देख सकते हैं। सो यहाँ पे ये जो ब्यास रिवर है, ठीक है, ये ब्यास रिवर है, तो इसके ऊपर यहाँ पे जो आपको दो डैम डैम्स देखने को मिलेंगे, एक तो पोंग और एक यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा पंदोहो, ठीक है। तो यहाँ पे ये दो डैम्स देखने को मिलेंगे। So option number A is the right answer. उसके बाद यहाँ पे फतेह बुर्ज या विक्ट्री टावर यहाँ पे जो कंस्ट्रक्ट किया गया था यहाँ पे बंदा बहादुर सिंह की यहाँ पे याद में, तो ये कहाँ पे सिचुएटेड है? सो ये आपको देखने को मिलेगा मोहाली में छप्पड़ चिड़ी में, ठीक है। लास्ट में मैं इसके बारे में ऑलरेडी बता चुका हूँ। उसके बाद यहाँ पे which place is the confluence point of Sutlej and Beas, मतलब कि जहां पे दोनों नदी आके मिलती है, जहां पे दोनों का मेल होता है या दोनों नदी आके यहाँ पे मिलती है, सो उस यहाँ पे जो जगह है उसे यहाँ पे, इस जगह को यहाँ पे क्या बोला जाता है? सो हरी के वेटलैंड यहाँ पे इसे बोला जाता है। सो हरी के जो वेटलैंड है यहाँ पे, तो सतलुज और ब्यास नदी आके मिलती है। सो यहाँ पे ये लार्जेस्ट वेटलैंड आपको नॉर्थ इंडिया का देखने को मिलेगा। और यहाँ पे एक चीज और के लिए फेमस है, जैसे कि अभी मैंने लास्ट में बताया था कि जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। सो नेक्स्ट यहाँ पे प्रेसिडेंट्स रूल यहाँ पे जो पंजाब में जो लगाया गया था, यहाँ पे सबसे ज़्यादा लंबा यहाँ पे समय किस ईयर में शुरू हुआ था, ठीक है, स्टार्टेड यहाँ पे बोला है किस ईयर में शुरू हुआ था। सो टोटल यहाँ पे आठ बार यहाँ पे जो प्रेसिडेंट यहाँ पे राष्ट्रपति शासन यहाँ पे पंजाब में लागू हो चुका है। लेकिन यहाँ पे जो 1987 में, ठीक है, यहाँ पे ये पाँच साल के लिए लगा था। सो ये सबसे लंबा टाइम पीरियड है यहाँ पे 1987 में। So option number D is the right answer. So next यहाँ पे what is the percentage of agriculture land to the total land area of the Punjab. Total land area में से यहाँ पे जो एग्रीकल्चर लैंड है यहाँ पे ये कितने प्रतिशत आपको देखने को मिलेगा। सो, यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपको देखने को मिलेगा 82% यहाँ पे जो एरिया। अब ज़्यादातर जो पंजाब के एरिया वो क्या है यहाँ पे फर्टाइल, बहुत ज़्यादा उपजाऊ देखने को मिलेगा। और यहाँ पे जो रेस्ट ऑफ द एरिया आपको देखने को मिलेगा वो अर्बन एरिया और फॉरेस्ट देखने को मिलेगा। सो नेक्स्ट है यहाँ पे who was the founder president of Ghadar party. Ghadar party के जो यहाँ पे फाउंडर प्रेसिडेंट थे वो कौन थे? अब यहाँ पे जो इनके प्रेसिडेंट थे गदर पार्टी के वो थे यहाँ पे सोहन सिंह बाखना। सो यहाँ पे जो ये मेनली जो गदर पार्टी थी वो जो पंजाबी इंडियंस थे जो कि यूएसए में और जो कनाडा में रहते थे उनके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। और मेनली यहाँ पे ये जो ब्रिटिश रूल था यहाँ पे उस उनसे आज़ाद कराना चाहते थे रिवोल्ट के जरिए, ठीक है, वहाँ पे इनके द्वारा रिवोल्ट किए जाते थे। सो नेक्स्ट यहाँ पे when was Kartar Singh Sarabha executed. So इन्हें यहाँ पे फांसी पे कब चढ़ाया गया था। सो, यहाँ पे जो शहीद करतार सिंह सराभा, ठीक है, तो इनका यहाँ पे जो जन्म हुआ था वो कब हुआ था, 24 मई 1896, और यहाँ पे इन्हें जो फांसी पे चढ़ाया गया था 16 नवंबर 1915 में। सो यहाँ पे 1950 ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी आ जाएगा। सो यहाँ पे जो गदर पार्टी थी उसमें से यहाँ पे जो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे पर्सन थे यहाँ पे, सो जो गदर कॉन्स्पिरेसी यहाँ पे की गई थी, सो उनमें से यहाँ पे इन्हें एग्जीक्यूट कर दिया गया था, जो कि यहाँ पे यूएसए और कनाडा में यहाँ पे जो रिवोल्ट वगैरह इनके द्वारा जो किए जाते थे, ठीक है, अभी मैंने लास्ट में जो बताया। उसके बाद यहाँ पे which city of India is known as golden city. So golden city के नाम पे यहाँ पे अमृतसर को यहाँ पे जाना जाता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा फेमस है यहाँ पे। सो गोल्डन टेम्पल आपको देखने को मिलेगा जो कि पॉपुलर श्राइन यहाँ पे सिख रिलीजन का यहाँ पे, वो भी अमृतसर में यहाँ पे लोकेटेड है। और यहाँ पे जो अनदर सिटी आपको देखने को मिलेगी जैसलमेर, सो इसे भी यहाँ पे गोल्डन सिटी के नाम से जाना जाता है। सो नेक्स्ट यहाँ पे what is the total number of police station and police post in Punjab. So total आपको यहाँ पे 569 यहाँ पे police station, total police station आपको देखने को मिलेंगे 405, और जो टोटल पुलिस पोस्ट ये आपको देखने को मिलेगी 164 देखने को मिलेगी, ठीक है। टोटल कितने हो जाएंगे यहाँ पे 569 हो जाएंगे। सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो, यहाँ पे आपको जो MCQs की जो पीडीएफ है, सो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, वहां पे जाके आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं, which city of the Punjab was known as Virat की नगरी। सो किस यहाँ पे सिटी को विराट की नगरी के नाम से जाना जाता है। सो, यहाँ पे जो होशियारपुर डिस्ट्रिक्ट है वहां पे एक आपको दसुआ एक टाउन देखने को मिलेगा, ठीक है, दसुआ एक टाउन देखने को मिलेगा। सो, इसे यहाँ पे विराट की नगरी के नाम से जाना जाता है। सो, महाभारत में जो आपको एक पर्सनैलिटी देखने को मिलेगी विराट राजा, ठीक है, वो यहीं पे रहता था, सो इसलिए इसे विराट की नगरी के नाम से जाना जाता है। सो नेक्स्ट यहाँ पे which of the following dams are built on Sutlej river. Sutlej नदी के ऊपर यहाँ पे कौन से डैम्स हैं जो बनाए गए हैं। तो सतलुज रिवर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी हिमाचल प्रदेश में ये जो जा रही है। सो यहाँ पे एक तो भाखड़ा डैम, सो ये देखने को मिलेगा, और एक यहाँ पे जो नथप्पा जो जखरी डैम है तो ये देखने को मिलेगा, ठीक है, ये दोनों डैम्स आपको देखने को मिलेंगे। सो यहाँ पे ऑप्शन नंबर यहाँ पे आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, नथप्पा जग, जखरी डैम और भाखड़ा डैम, ठीक है, ये दोनों आपको देखने को मिलेंगे। सो नेक्स्ट यहाँ पे who arranged the Komagata Maru ship, यहाँ पे जो कनाडा में जो ये यात्रा इनके द्वारा की गई थी। सो, यहाँ पे जो किनके द्वारा अरेंज किया गया था, यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा इसका करेक्ट आंसर, गुरदीत सिंह संधू, इनके द्वारा यहाँ पे जो इसे हायर यहाँ पे किया गया था, इसे अरेंज किया गया था। तो इसके पीछे कारण क्या था? सो यहाँ पे सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो जल यात्रा है ये कहाँ से शुरू हुई थी, ये हांगकांग से शुरू हुई थी। हांगकांग से शुरू हुई थी, कहाँ तक पहुंची थी, यहाँ पे वैंकूवर, वैंकूवर आपको कनाडा में देखने को मिलेगा। सो यहाँ पे टोटल 376 यहाँ पे जो पैसेंजर्स थे उनके द्वारा यहाँ पे ये किया गया था। सो यहाँ पे अप्रैल 1974 में किया गया था। सो यहाँ पे जो चैलेंज था यहाँ पे कैनेडियन इमिग्रेशन लॉ का, यहाँ पे कि यहाँ पे जो इंडियन इमिग्रेंट्स हैं उनका यहाँ पे जो दरवाजे हैं कनाडा के लिए, ठीक है, कनाडा में इनके लिए वो खोले जाएं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे इनके द्वारा ये अरेंजमेंट किया गया था। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कामागाटा मारू जो यहाँ पे ये शिप्स तो इनके द्वारा यहाँ पे ले जाया गया था। सो चलिए नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। How many districts of Punjab are located along international border with Pakistan? So यहाँ पे कितने आपको देखने को मिलेंगे? सो यहाँ पे मैप आपको, सो दिस वन, तो यहाँ पे ये जो पंजाब है, सो पंजाब के यहाँ पे सबसे पहले पठानकोट आप देख सकते हैं कि ये पाकिस्तान के साथ यहाँ पे टच हो रहा है, फिर यहाँ पे गुरदासपुर यहाँ पे टच हो रहा है, अमृतसर टच हो रहा है, यहाँ पे तरन तारण टच हो रहा है, फिरोजपुर, फजीलका। टोटल यहाँ पे कितने ये डिस्ट्रिक्ट्स हैं? टोटल सिक्स डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो पाकिस्तान के साथ यहाँ पे टच हो रहे हैं। क्लियर है? सो यहाँ से हमारा ऑप्शन नंबर आ जाएगा C is the right answer. Who was the first women Punjabi writer to get Sahitya Akademi award? So ये अमृता प्रीतम के द्वारा यहाँ पे ये जो अवार्ड है इसे यहाँ पे प्राप्त किया गया था यहाँ पे। तो यहाँ पे ये 1956 में तो इनके द्वारा एक जो बुक थी सुनहरे, तो सुनहरे, ठीक है, तो इसके लिए यहाँ पे इन्हें ये पुरस्कार दिया गया था। उसके बाद how long is the Indo Pak border running through Punjab? Punjab के थ्रू यहाँ पे कितना यहाँ पे जो बॉर्डर है वो देखने को मिलेगा। तो आपको यहाँ पे अलग अलग देखने को मिलेगा, जम्मू कश्मीर का देखने को मिलेगा, राजस्थान का देखने को मिलेगा, गुजरात का देखने को मिलेगा, लेकिन जो पंजाब का है वो कितना है यहाँ पे 553 किलोमीटर देखने को मिलेगा। Option number A is the right answer. So next यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन है, when was the Punjab agriculture university establish? कब यहाँ पे एस्टैब्लिश किया गया था? सो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपको देखने को मिलेगा 1962 में। सो यहाँ पे लुधियाना में देखने को मिलेगी। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इसकी इंफॉर्मेशन। सो आई होप आपको यहाँ पे वीडियो समझ में आया होगा। सो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर कर देना अपने दोस्तों के साथ, और अपने आसपास सफाई रखें, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे उगाएं, ग्रीन इंडिया की तरफ मूव करना यही हमारा लक्ष्य है। सो जय हिंद, have a fantastic day.